Hello friends, Divine Lights Association team के idiom of the day segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए दोस्तों, हम सीखते हैं इंग्लिश का एक नया मुहावरा। और आज का जो मुहावरा है वो है प्ले इट बाय ईयर। ठीक, इसका मतलब हुआ आवश्यकता के अनुरूप काम चलाना। ठीक है, आप स्पेलिंग देख लीजिए ध्यान से। P L A Y play, it I T it, by B Y by और ईयर ई ए आर। ठीक, प्ले इट बाय ईयर, आवश्यकता के अनुरूप काम चलाना। चलिए अब सेंटेंसेस देखते हैं हम। <coughs> पहला सेंटेंस है will see what the weather's like and play it by ear. ठीक, मान लो किसी ने बोला आपसे, hey let's plan for Manali trip. ठीक, तो आप कह सकते हैं will see what the weather's like and play it by ear. ठीक, नेक्स्ट देखो, well Rishita would play it by ear, मतलब कि बिल्कुल ठीक है, रिशिता अपनी आवश्यकता के हिसाब से ही काम करेगी, वो प्लान वगैरह नहीं बनाएगी। ठीक, next, John decided to play it by ear when he went for his interview. मतलब कि जब जॉन अपने इंटरव्यू में गया था तो उसने ये डिसाइड कर लिया था कि वो आवश्यकता के हिसाब से ही चलेगा। ठीक, next, we don't want to make plans, we prefer play it by ear. मतलब कि हम लोग प्लान बनाना प्रेफर नहीं करते, हमें लगता है कि आवश्यकता के हिसाब से ही चला जाए, जैसे परिस्थिति हो उसी के हिसाब से चल लिया जाए। ठीक, next, facing your enemy you have to play it by ear. मतलब कि आपको अपने दुश्मन को फेस करने के समय पहले तो उसको ऑब्जर्व करना चाहिए, उसके बाद उसके हिसाब से ही चलना चाहिए। ठीक, next, in this game you have to play it by ear. मतलब कि मान लो कोई चेस के बारे में एक्सप्लेन कर रहा है किसी को, ठीक है, तो <clears throat> वो बोल रहा है कि इस गेम में आपको आवश्यकता के हिसाब से ही चलना होता है, अपोनेंट किस हिसाब से चाल चल रहा है उसी हिसाब से आपको करना पड़ता है। ठीक, next, it is a complex situation, you'd better play it by ear. ठीक, मतलब कि भाई आ, ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, इसलिए आपके लिए यही सही रहेगा कि आप आवश्यकता के हिसाब से सिचुएशन को ऑब्जर्व करके उसी के हिसाब से ही चलिए। ठीक? Next, I've had no time to prepare for this, so I'll have to play it by ear. ठीक है, तो मेरे पास बिल्कुल भी समय नहीं था कि मैं इस मीटिंग की तैयारी कर सकूं, इसलिए मैं आवश्यकता के अनुरूप ही चलूँगा इस मीटिंग में। ठीक? Next, I don't know what they'll want, so when they arrive we'll have to play it by ear. मतलब कि हमें ये तो नहीं पता कि वो लोग क्या चाहेंगे, क्या प्रेफर करेंगे, तो इसलिए अगर जब वो पहुंचेंगे तब उसी उन्हीं के हिसाब से चल लिया जाएगा। कभी-कभी बोलते हैं ना हम लोग, अरे यार देखो पता वता नहीं है कि क्या उनको सही लगेगा नहीं लगेगा, है ना, तो भाई जब वो पहुंचेंगे तो हम लोग उसी हिसाब से कर लिया जाएगा, है ना। हम लोग के यहाँ ये इस तरह की लैंग्वेज बहुत यूज़ होती है। ठीक, तो वही सेंटेंस यहाँ पे ये कह रहे हैं। ठीक, <clears throat> तो दोस्तों इसी सेंटेंस के साथ हमारा ये सेगमेंट यहीं पर होता है ख़त्म। लेकिन फ्रेंड्स हम आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।